मेरे साथ उद्योग पती रॉबर्ट वाड़ा जी है आज वो सिद्धी विनायक मंदिर में दर्शन करने आए थे सर बपा के दर्शन किया आपने क्या मांगा क्या गेना चाहिए मैं समय समय यहां आता हूँ और जरूर मैं लोगों के लिए सुख शान्ती की बात करूँगा और जो यूद हो रहा है उसको उसमें सीस वायर हो और मतलब एक जुट होकर हमें यूद से यूद को रोकना चाहिए और वहां मुझे लग रहा है बिलकुल किसी का भला नहीं होगा जो भी हम देखने है बच्छों के दुख हो रहा है जो मौते हो रही है उससे खाली दुख हो रहा है सबको और गलत है ये सब तो ज़रूर मैं उसके लिए यहां मैं ज़रूर आता हूं शमय समय पर आता हूं सिद्धी बनायक और मैं ज़रूर ये बोलुânगा कि हुशी और स इसी मुदे पर आज प्रियंका गांधी जी ने ट्वीट किया है नाराज की ज़ते हैं कि इंडिया ने सीसपायर को रोखने के लिए वोट नहीं किया है इससे आप किससे देखते हैं जरूर मैं उनके साथ जो वो कह रहे हैं मैं उसमें सहमत हूँ और जरूर इंडिया को मैंने युद को रोखनाचे राजसान में बार ऊंज़ाजों में चुना होने माले हैं राजसान में चुनाव के पहले कंग्रेस के निताओं पर एडीकी सutetा देखे बीजेपी का प्रचार में जरूर एजेंसियों का दुर्प्योग होता है और एजेंसियों को और राजनीटी को बिलकुल अलग रखना चाहिए और किसी भी एजेंसी पर लोगों पर भरोसा नहीं होगा क्योंकि जब भी कोई भी उमीद्वार होते हैं कोई भी आते हैं और उससे कोई नतीजा निकलता नहीं है जब भी एलेक्शन खतम होगा वो सारा जो एडी का जो मामला है सारा दूर हो जाता है और उसका दुपी हो रहे है बीजेपी के द्वारा लोग सभा के पहले 5 राजों में चुनाव हो रहे हैं, क्या लगता है कॉंग्रेस, कितने हद तक जीतेगी, कितने राजों में कॉंग्रेस हैं? देखे लोगों को बीजेपी से अब दुख मेसूस होता है और मंदब खुशी नहीं है जिस तरीके से वो सरकार कहीं भी होती है तो तोड़ते हैं चाहे करनाटका हो और मध्या प्रदेश में भी हुआ था और मुझे लग रहे कि सरकार ने जैसे लोगों ने जैसे बीजेपी को हटाया करनाटका में वैसे ही आप देखेंगे MP में और पांच राजियों में कॉंग्रिस की सरकार बनेगी इंडिया गटबनधन के बार में क्या करना चाहेंगे आप सी टकराफ चेए ने करें देखे जा रहे हैं चुनाफ के पहले तो क्या डोहजा चौबिस तख इंडिया गटबनधन टिक हैगी या फिर और मच्बूत हैंगे जो गटबनधन बना है उसमें सब को सब पार्टियों क जितनों को परिशान किया गया है इसलिए गडबंदन बना है और जरूर यहां सबकी बात सुनी जाती है सुनवाई होती है सारी पार्टियों की तो यह बीजेपी में नहीं होती है इसलिए वो बीजेपी के साथ नहीं रहेंगे कोई भी ऐसी पार्टी अब यहां जो यह चाहूंगी 22 जनवरी को प्रायंत प्रतिश्टा की बात कही जारी है राम मंदर में चुनाव के पहले बीजीबी का जिस तरीके से उन्होंने तयारी कि थी राम मंदर को लेकर अब आखिर कर वह होने जा रहा है इसे अपके सब्सक्राइब देखे हमें सेक्यूलर रहना चाहिए हमें लोगों की नोकरी की बात सोचने चाहिए महिला की सुरक्षा की बात सोचने चाहिए और भेद भाव की राजनीती से दूर रहना चाहिए मेरा यही सोच है और इसलिए प्यांका और राहूल प्रचार करते हैं लोगों से मिलते हैं उ जैसे कि हमारे साथ धनेवाद सर्म से बात करने के लिए और उन्होंने कहा कि जिस तरीके से इसराइल और फिलिस्तिन में लगातार युद चल रहा है और इसी कारण से वो यहां पर आई थो और यहां पर पातना करने है तो और उन्होंने कई मुद्व पर ABP News से बात की कर दो आई